विद्ध्यार्थी भाई बन्य हरू, हमें एंत्र पाठ अंतर गत्माईं। कच्छ्या नव को विज्ञान विशय पाठ एंत्र का विविन्न विशय वस्त्वरू छलफल गरने क्रम्मां, अब हामें छड़के सतह को बारे मां छलफल गर देश हूं। छड़के सतहू, इंक्लेंट प्लेंट, विद्ध्यार्थी भाई बन्य हरू, इसला हामेले एंत्र जस्तो अनुभाब न गरेता पनी, यो कामगर्न सजीलो बनावने अरको महत्तोकुर्ण एंत्रा हो। जस्तै तिमीहर लाए थाच उकालो बाटो मां धेरे योटा घुमती राखे रोड बनाएंचा। रो मोटर सजीले संग गुण न सक्षा। एदी तियो उकालो बाटो मां अर्थात पहाडी भुबाग मां धेरे योटा मोटरो बनाईये न वने मोटर गुण न सक्ते न। अने हामीले हामरो बेभारिक कुरापनी हेर न सक्षा। जस्तै एउटा तलावाट अर्कु तलामा चर्णको लागी भर्यांग प्रयुक गरिंचा। तिने भर्यांग नई सब्बंदा बेभारिक छड के सतह को उधारन होना सक्षा। तिसले सतहलाई छड के पारी बनाई एको एंत्रा। सतहलाई छड के पारी गरों लोड लाई। माथी उठाउन को लागी। को लागी प्रयुक गरिंचा। छड के सतहा बनेंचा। जुस्त है बाई बन्यारो आमी यूटा फिगर हे रहूं यूटा सत हा जाहा ए पोईंट बाता बी पोईंट सम्मा यूट लाई ए पोईंट बाता बी पोईंट सम्मा यूट लाई पूर्याउन पर्नेशा लोड उठाउन पर्नेशा भने बी सी छड के सतहको प्रयोग बाता सचिले संग माती उठाउन सक्येंचा एस्ताई हो जुन हिमाली तथा पहाडी बुबाग मा देरे ओटा घूमती बनाए रोड बनाउनको अउचित्ते बने जबकी तथाडो कालो मा मोटर चर्न सक्ते न घूमती भाय पसी सतह छड के भायो सतह छड के भाय पसी मोटर सचिले संग गुन्ना सक्षा तेस्ताई यो लोड लाई पनी हामि ए पोएंट बाट बी पोएंट मा पुर्याओनु पर्ने हो तर सीधाई ठाडो उचाई मा तान न लाई जती बल प्रियोक करनो पर छा त्यू भन्दा कोम बल प्रियोक कर्योग भने चड के सतह मारफत हामि लोड लाई माती चडाओन सक एसरी छड के सतह को जुन उचायलाई इस्तीर राखेर यो उचायलाई इस्तीर राखेर जती सतहलाई छड के पारियो तेतीने एसको गती अनुपात बढ़ना राण छा बिद्धार्ची भाई बन्यारो यो उचायलाई ठाड उचायलाई इस्तीर राखेर यो छड के सतहल को छड के पान जती बढ़ायो तेती नहीं एसको गती अनुपात बढ़ छा गती अनुपात बर्णो भनेको कार्ये गर्णको लागी सचीलो होनो अब एसमा पने यांत्रिक फाइदा गती अनुपात र कार्ये छिमता कसरी गर्णा गर्णा सकीन छबानने को रामा हामी थप छल्फल गर्ण कि युटा च्छाड की सता युटा च्छाड की सता युटा च्छाड की सता लाए है रों यां लूट राखिये कुछा युटा लाए माथि तान्ना को लागी इफोट लूट हो यां इफोट लाख्ष युटा अब च्छाड की सता हमा पनी यांत्रिक फाइदा यां ए बराबर लूट बाई इफोट नई हुँचा यां हमीने देखेका आशों युट लूट शा इसलाए तान्ना को लागी इफोट प्रेवकुण शा रह यां च्छाड की सता हमा को लंबाई छा यो च्छाड की सता हमा को लंबाई हो बने यो बर्टिकल हाइट च्छाड की सता हमा को उचाई हो यो इसलाए हमिले एच ले संकेत करियों इलाए हमिले इले संकेत करियों बने अब अब गती अनुपात भी आर बराइबर एल बाइबर एल बाई एच अर दार एल का ठामा मिले दिस्टेंस दी ले क्यों बने दी बाई एच दी बाई एच होंचाई यो च्छाड के सता को गती अनुपात भालो अब आमी याक कुने अंक भरेर छड के सतहमा पनी यांत्रिक फाइदा गती अनुपात र कारिये छे मता गणना गरूं जस्ते है लूड लूड कुठाव मा आमी 250 न्यूटन लेक ना सक्षों इफोट 50 न्यूटन अने तेस्ते है छड के सता को लंबाई है मिले 16 मेटर हने तेस्ते है एच 2 मेटर छवनी मानुप एसों उदाखेरी अब एसको यांत्रिक फाइदा गती अनुपात र कारिये छे मता कती-कती हों दो रहेचा तेस्ते हामीले बुजे का छों हामीले छलफल गरी सके का छों की कारिये छे मता बराबर उत्पादित कारिये बाई लागत कारिये इन्टू 100 परसेंट हों छा भनेर तेसका आधारमा पने हामी कारिये छे मता गणना गणना सक्षम कीना बने लोड हामी संग छा इफोट हामी संग छा इफोट डिस्टेंस बने को नहीं छाड के सतहको लम्माई हो इन्कलेन डिस्टेंस हो औनी लोड डिस्टेंस बने को नहीं छाड के सतहको उचाई अर्थाथ एच हो तेसोभाई को नाले हामी आउटपूट ओर्ख रा इन्पूट ओर्ख को आधारमा पने इफिसेंसी गणना गरना सक्षम हामी दोबै रूल बातो एच को इफिसेंसी गणना गरना चित्र मा दिये अनुसार एहां लोड इकोस टू 250 न्यूटन तेसोभाई लोड डिस्टेंस कती भालता लोड दूरी एकोस टू टू मीटर लोड रो लोड दूरी को आधारमा हमी आउट्पूट ओर्ख अर्थात उत्पादित कारिये गणना करना सक्षम तेसे ले उत्पादित कारिये बराबर लोड इन्टू लोड दूरी ब्यालू पूट गरों लोड बनेको 250 शा इन्टू एकोस टू 500 जूल उत्पादित कारिये 500 जूल रहे शा तेसे बहे लागत कारिये कती हुन्छा था हमी लाई थाचा इफोट इफोट कती दियो 50 न्यूटन इफोट दूरी 16 मीटर अब लागत कारिये भनेको नहीं इफोट इन्टू इफोट दूरी हो इफोट इन्टू इफोट दूरी हो इफोट इन्टू इफोट दूरी हो अब इफोट 50 न्यूटन शा इफोट दूरी 16 मीटर शा हामिले अगिल्लो छालफल मापने बुजी सक्यों छाड के सता को लंबाई पहनेको नहीं इफोट दूरी हो जुन 16 मीटर शा अब 50 इन्टू 16 पनेको 800 जूल होंचा S का आधार माँ हामि कारिये छे मता गणाना गरोन कारिये छे मता बराबर उत्पादित कारिये बाई लागत कारिये इन्टो 100 परसेंट यो हामिले छलफल गरी सके काशों अब आध ब्याल्लू पूट गरों उत्पादित कारिये भनेको 500 जूल 500 जूल बाई लागत कारिये 800 जूल 800 जूल S बाट हामिले 5 by 8 5 by 8 भनेको 5 6 जा 5 4 जा 64 दसमलब संतिंग परसेंटेज 64 दसमलब संतिंग परसेंटेज हामिले एसको एपिसेंशी गर्णाना गर्णू अब या 64 संतिंग परसेंट एसको एपिसेंशी आयो भने बाकी बाकी रहेको चुन 36 36 परसेंट इनर्जी या उर्क का गयोत्त बन्दा एई एंत्रमा घर्षन भयो घर्षन भयको कारणले त्यो एनर्जी चाहिं साउंड रहीट इनर्जीमा टान्सपर भयो एंत्र संचालन हुदाखिरी अबाज आउंचा कारण घर्षन बल्ले हो अने घर्षन भय पशी इट प्रोडूस्ट भयाल जा हमिले कुनही पनी मैसीन ओडी सामान चलाउंदा रोन गरदा त्यो ताते को अनभाग करी काशं त्यसको कारण हो त्यो मैसीन मा हुने घर्षन जुन घर्षन ले करदा हीट प्रोडूस्ट हीट प्रोडूस्ट भय सके भजे सबई लागत कारिये उत्पादित कारिये माँ परिन दोना सकते ना एसाई गरिए अब एस लाई योग क्वेशन लाई मेकानिकल एडबांटेज अर्थात यांत्रिक फाइदा बेलोसिटी रेशियो अर्थात गती अनुपात पत्ता लगाये रह पहनी इफिशेंसी पत्ता लगाऊना सरकिन चा त्यो काम विद्यार्थी भाईपन यारोले पुरा गरने चाओ अब इसको आमी निसकर समझाओं कस तो निसकर सतह बंदार एई छड़की सतह को लंबाई अली थोरे 8 मीटर मात्रई भाईदिये को भाईदियों यो छड़की सतह को लंबाई 8 मीटर मात्रई भाईदिये को भाईदियों यो लोड लाई माथी पुर्यावना को लागी अज़ा धीरे बल प्रियोग करना पर थे हो र जसरी यो छड के सता को लम्माई बड़ी छा र सचीले संग अली कम बल्ले एसलाई माथी पुर्यावना सकीन चा तेती सचीलो मुदै न थे हो यो छड के सता को उचाईलाई इस्तिर राखे र जती धेराई छड के लम्माईलाई बड़ाउना सकीयो तेती नई गती अनुपात को मान बढ़ना जान्छ र काम गरना सजीलो हुन चा वित्यार्थी भाईबेन्यरो ध्यांदीनु परने कुरा के रहेता बंदा एसको निसकर्षक करूप महामिले के बुज़नु परता भन्दा छड के सता को उचाईलाई इस्तिर राखे र यो लम्माईलाई जती बड़ाईउन तेती नई गती अनुपात को मान बढ़ना जान्छ र काम गरना सजीलो हुन दे जान्छ अब तेमीहरुले आफनो क्लास ओर्ग कुरूप मा अर्थात हमोर कुरूप मा एसक लाई मेकानिकल एडवांटेज र भेलोसिटी रेस्यू पत्ता लगाऊँ दै कार्यचे मता गणाना गरने प्रयास करने जाओ अब हामी पांग्रा र बीड को बारे मा छल्फल गर्शूं अब हामी पांग्रा र बीड को बारे मा छल्फल गर्शूं पांग्रा र बीड वील एन एक्सल पांग्रा र बीड ते पांग्रा र बीड अंतर गत्पने वील एन एक्सल वील एन एक्सल हूँ हेर दा खेरी पांग्रा र बीड लाई पनी एन तरह हो बन्न पनी सकेंचा तरह हामी ले अनुभब गर्ने करे कासां की एसले पनी काम गर्ना देरे सजीलू पारता छा जस्तै डोका को हैंडल हामी लेहर न सक्षम साइकल को हैंडल तेस्तै कपडा सिलावने कॉल को पांग्रा र बीड हामी अनुभब गर्ना सक्षम त्यों एन्तर ले पनी काम गर्ना सजीलू बनाई देन छा जस्तै यो पांग्रा भायो यो पांग्रा मा बीड राकिंग छा एस तो बीड हुंचा यो बीड भायो पांग्रा र बीड मा यो पांग्रा को अर्दब्यास क्यापिटल आर्षा बीड को अर्दब्यास इस्मल आर्षा जयली पनी पांग्रा मा इफोट लाक्षा पांग्रा मा इफोट लाक्षा बने बीड मा लोड राखिये कोण छा एसरी पांग्रा र बीड ले पनी समित रूप मा काम गरने करदशा पांग्रा मा लगाई को बल बीड ले गुडित गराऊंचा औनी कारिये करना सजीलोंचा पांग्रा मा लगाई एको बल बीड ले गुडित गराऊंचा जसताई पांग्रा एक फन का गुंधा बीड धेरेई फन का गुंचा किना बने पांग्रा को अर्दब्यास बड़ी छा र बीड को अर्दब्यास कम छा एसाईले पांग्रा एक पटक कुंधा बीड ते अनुसार कती कम छा तेसको अर्दब्यास बड़ी पटक गुंचा र बल को मात्रा लाई गुडित अर्थात मैगनिफाई गराऊंचा पांग्रा मा लगाएको बल मैगनिफाई भाई र बीड मा धेरे उत्पन्न हुंचा इसमा की ओंदो रहे छता पांग्रा र बीड लाई जूडिरा बनाएको एंत्रा नाई पांग्रा र बीड हो इसमा की ओंदो रहे छा पांग्रा मा बल लाग्छा बीड ले तव लुठाउंचा पांग्रा मा बल लाग्छा बीड ले तव लुठाउंचा र पांग्रा मा लगाय को थोरई बल पांग्रा मा लगाय को थोरई बल बीड मा गुणित भायर धेरई बन जा एस अईले कामगर्ना सजीलो जा विद्ध्यार्थी भाय बैन्यारो अब एसमा पनी यांत्रिक फाइदा गती अनुपात र कारिये छे मता गणना कसरी करना सक्कें जता तेस बारे मा छलपल गरम विद्ध्यार्थी भाय बन जारो हमिले था पायूं पांग्रा को अर्द बैस बीड को अर्द बैस अनि लोट एफोट इचार ओटा कुरा हरूलाई सम्बंदित गराऊँ दाकरी यांत्रिक फाइदा यां में इकल स्टो लोट बाई फोट यह सबाई मा एउटाई हो फर्मुलाई यांत्रिक फाइदा यां ए बराबर लोट बाई फोट तैस तै अब इसमा गती अनुपात गती अनुपात बी आर इकोज टू पांग्रा को अर्द बैस पांग्रा को आर बाई बीड को आर पांग्रा को आर्द बैस बाई बीड को आर्द बैस भाने को नहीं पांग्रा र बीड मा गती अनुपात हो जती पांग्रा को अर्द बैस बड़ी भायो तेती नहीं एसमा गती अनुपात को मान बड़ी हुना जान्चा र कारिये गर्न पने सजीलो हुनचा पांग्रा को अर्द बैस कम भायो भने कारिये गर्न धेरे सजीलो हुदैना तेसले पांग्रा को अर्द बैस बड़ी नियोनुँ जरूरी हुनचा अब एसमा पने हामीले निस्चित अंकरु राखी एंत्रिक फाइदा गती अनुपात रक्कारिये छे मता गणना गरेगा हेरम लोट को मान हमीट 300 नुटन लेकना सक्सां मानो इफट 200 नुटन पंग्रा को अर्द बैस 6 cm बीट को अर्द बैस 2 cm राखेर हामी हेरों चसनुशार अब याम एको भ्याल्लू कती हुनचा अनी राखेर हेरों यामे एकुस तू 300 नुटन बाई 200 नुटन 1.5 अनी तिस्तहे गती अनुपात पांग्रा को अर्द बैस 6 cm बाई बीट को अर्द बैस 2 cm थी आयो अब कारीची मता कारीची मता बराबर याम ए बाई भी आर इन्टो 100 परसेंच बैलू राखे रहरों बाई यामे भने को 1.5 भी आर भने को 3 इन्टो 100 एकुस तू 50 परसेंच परसेंच 50 परसेंच वे दर्द बाई बैस अरो यो पांग्रार अब बीटको कारीची मता 50% पर्षेंटेच वहे छा कुशरी अब एसको बागी 50% का गयो ता तेही कुरा दोरींच एंत्रमा हुने गर्षन को कारणले कुल लागत कारिये उत्पादित कारिये मा परिनत हुदैना एंत्रमा हुने गर्षन को कारणले कुल लागत कारिये उत्पादित कारिये मा परिनत मुदैना तेही भायो यो पांग्रा रभीड मा पनी जुन 100% लागत कारिये थियो तो 50% उत्पादित कारिये मा परिनत भायो बाकी 50% का गयता भन्दा एंत्र मा हुने घर्षन को कारण ले ताप रधोनी सक्तिमा परिनत पहो अप एही पांग्रा रबीड संग सम्मन्दित एउटा थप जानकारिया में पुझम पांग्रा रबीड लाई निरंतर गामी उत्तोलक बनें छा पांग्रा रबीड लाई निरंतर गामी उत्तोलक कांटिनियस लिवर बनेंछा किना पांग्रा रबीड लाई निरंतर गामी उत्तोलक अर्थात कंटिनियस लिवर बनेंछा किना किना भनें आमी अले कथी फेरी योटा फीगर लाई ध्तोलक यो पांग्रा भायो, बेड हुन्छा, यहाँ इफोट हुन्छा, बेड मा लोड हुन्छा, यो लोड भायो, अब निश्चित बिन्दु मा यहाँ फॉलक्रम भायो, यो फॉलक्रम भायो, यह चरी पांग्रा भीरड लाई पने हा मिले उत्तोलक संगर ने कंपीयर करना सक्यां पांग्रा रब बिड लाई पनी उत्तोलक्ष नग कंपीयर करना सक्यां, कसरी ता, बन्दा, एसको पनी एक छेव मा लोट भाश्यो, एक छेव मा इफोट भाश्यो, र बिच मा फलक्रम पनी भायो, अनी के पनी उन्छता, बन्दा, पांग्रा रब बिड और थात पांग्रा मा बल लगाई सके पची, निश्चित ठाउं वा निश्चित अक्षे मा, अक्षे को उरी परी, निश्चित बिंदु वा अक्षे को उरी परी, पांग्रा रब बिड संक्षंगई कुमचन, ते संक्षंगई घुमने भाखो पांग्रा रवेडग एक साथ निरम्तर रुप मा गूमशना जब पांग्रा मा बल लगाई छो तो निश्चीत बिंदू वा अक छेको ओरी-परी पांग्रा रवेडग 21 साथ गूमशना तैसले नियह लाई निरम्तर गाम्य उत्त cater लग वहने हो हामेले उत्तर मा पने लेखना साच्छू, पांग्रा मा बल लगाए पच्छी दुबई निस्चित बिन्दु वा अक्षिको उरी परी निरंतर गुमी रहांचान। निस्चित बिन्दु वा अक्षिको उरी परी निरंतर गुमी रहांचान। ते सबको नाले स्लाइड निरंतर गामी उत्तोलक भनेंचा बिद्ध्या थिपाई बन्यारों। आमी लेहरने करेकास हों। जस्ताई युटा इस्पान और अर्थात रेंज जसलाइची कस्चिय को नट खुलना प्रयोखुंचा त्योपनी युटा पांग्रारभ्य को उतारन नहीं हो। अब हामी यो पाठ को अंतमा मोमेंट को बारे मा चल्फल गर्छों। टोर्निंग इफेक्ट अप फोर्स अर्थात मोमेंट को बारे मा चल्फल गर्छों। विद्धार्थी भाईबे नियरू अब हामी एंत्र पाठ को अंतीम विश्य बस्तो जुन मोमेंट को बारे मा चल्फल गर्दाइश। मोमेंट भने को टोर्निंग इफेक्ट हो। टोर्निंग इफेक्ट आफ फोर्स तै मोमेंट। मोमेंट को बारे मा चल्फल गर्दाएश। कुनेई बस्तु लाई बाईरी बल प्रयोक गर्दा कितत्यो बस्तु कुनेई सिधा बाटो मा अगाडी बढ़्चा सरल रेखामा हेड़चा कितत्यो बस्तु ब्रिताकार पत्मा गुम्षा। आमीलो है थयाएश, बाईरी बल प्रयोक गर्दा करीकिता खुनेई बस्तु सरल रेखामा हेड़चा किता ब्रिताकार पत्मा गुम्षा, जस थैद घर को ढखाघूल indrin pensено, किता कहारी ब्रिताकार पत्मा गुम्चा। तो काला हमीले खोलूं अनि बंदगरूं त्यो ब्रिताकार पत्मा गुम्छा। एसरी बल प्रियुक गर्दाकेरी कीत सरल बाटो मा जानचा बस्तु कीत ब्रिताकार पत्मा गुम्छा। एसले अब हामी या मोमेंट को खुरा माँ चाई बृताकार पत्मा घुमने और था टर्निंग इफेक्ट को बारे माँ छलपल गर्षम एसले कुनाई बस्तुलाई बाहिरी बॉल प्रयोग गर्दा कीत त्यो बस्तु सीधा बाटो मा एड़ छा कीत बृताकार पत्मा घुमने चाई यो कुरा हमी ले था चाई हमें अनुबब करना सक्छों जस्ते योटा गर को डोका खोले रहेरों आमी बंद गरे रहेरों आमी रत्यो डोका ले तल जमीन मा अर्थात सतहमा गोटे को कुरा लाई पनी काई काई आमी देखना सक्छों जमीन मा आली टाइट बहर बसे कुछ अबने जमीन ला इत्यो ठोका को जुन्धार ले खोडशा रत्यो कस्तो देख्षों तामी बृताकार नहीं देख्षों अगर यहां बॉल को असर चाहे जीव हैता पनी बॉल को असर देख्षों यहां यहां एस बाट बॉल को असर उन्च भनने कुरा प्रस्ट उन्चा तेसा इले सामन्ने भासामा भन्दा बॉल को असर लाई नई मोमेंट भनिन्चा बाईबैन्य अरुले अनुभब गरेको कुरा छा उरी चल्दा अगलो रुख बाँचीन छा अग्याईद ओचो रुख बाँचीको रेकर्ड हामी कम सुन्ना सक्षूं किना यस्तो हुन छता किना भने अगलो रुख मा बलको असर बड़ी परछा जबा बलको असर बड़ी अगलो रुख मा परचा बने अगलो रुख नहीं भाँचीने संभावाना बड़ियूंचा गाउंगर्मा बसने बाईबैने अरुले थाचा उरी बेस्षरी चल्यो अनि जंगल तीरची रुख रुख रुढलेको देख्षां रुखरु ढल्डाहेदी अगलो रुखने ढलेको हमिँ भैठ्षूंच एदि अब लुकन गड़ियूंगाने हौँ तीस वहले बलको असर परचा बलको असर अगलो बस्तुमा बड़ी परचा कीना अगलो बस्तुमा बड़ी परचा ता अब तेसको बारेमा पनि हमिए शाल मोमेंट लाई और कुठांग बाट बल र बल लागने बिन्दु देखी अडिने राउं अर्थाच चुसले आलंब भनाव हामी आलंब सम्म को लंब दुरी को गुडान फल लाई मोमेंट बनिन्छा यो परिवास अलाई अबलोकन करदा हीरी हमी की बनना सक्षू मता मोमेंट बराबर बल इन्टू बल को परिणा पनि भनना सक्षू मैगनेट्शूट अफ फोर्स बल इन्टू आलंब देखी बल लागने बिन्दू सम्मको लंब दुरी मोमेंट हामे यो शरी गणा ना गरना सक्षूं जुन बल इन्टू आलंब देखी बल लागने बिन्दू सम्मको लंब दुरी जस्ते अगलो रूख रूख अगलो छा आलंब वनेको जमीन भो जमीन संग जराहरो निसके कोण चा यो अडिये कुछ उरी चल्यों बल लागने बिन्दू देखी आलंब सम्मको यो दुरी बढ़े दाखी बल को असर अर्थात मोमेंट पनी बढ़े हो मोमेंट बढ़े पसी किया हों चता बन्दा अगलो रूख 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 डलने संब्धा अर्थात बल को असर बढ़े बढ़े परे पसी ते सता रूखा रूख रूख रूब ढलने करता चारинки फेरे अरको कुरा हामी अब लोकन गरूं, जुस्ताई यो रेंज छा, एसले कशियोको नट खोलनो पर्यो भने, यो रेंज को लम्माई जती लाम हुन छा, तितिने सजीले साथ हामी कशियोको नट, नट हामी या राख छों, एसले र हामी खोल छों, खोल लाखेरी या नजी कई समाउधाखेरी जती सजीले साथ खुल छा, एसला अली टाड़ा समाउधाखेरी बल को असर बढ़न जान छा, टर्निंग इफेक्ट बढ़न जान छा, तेशो बाहे पचि कशियोको नट सजीले साथ खुल छा, बाई बन्यारू या बल लागयो र यो आलम्म भयो आलम्म देखी बल लागने बिंदु सम्मको लम्म दुरी परपेंडिकुलर डिस्टेंच बढ़यो परपेंडिकुलर डिस्टेंच बढ़यो परपेंडिकुलर डिस्टेंच बढ़यो परपेंडिकुलर डिस्टेंच बढ़ बड़ी परने भायको नाले हो तेस्ते हुरी चल्दा अगला रूखरू ढलने सम्भावना बड़ी हुन जा एई बल को असर बड़ी परने भायको नाले हो रहा हमी एई टर्निंग इफेक्ट अर्धात बल को असर नई मोमेंट हो बनने को रा माँचें हमरूं कांशेप्ट बर्सना बर छा अब हमी एई मोमेंट को नियम जुन यो अनुसार यो मोमेंट को फ़र्मूला अनुसार मोमेंट को SI 1,I की होन चता बल को एक आई न्यूटन हो दूरी को एक आई मीटर हो एसर था मोमेंट को SIça21 उनर गरता नॵेंटर मोमेंट को SI1 उनर प काहिगय प उनर मेंटर मुमेंट लातो. अब हमें यो जुन मोमेंट दुई ओटा कुरा मा निर्भर हुन चा बन्ने कुरा को निस्कर समापनि पूग्णा सक्षाऊ मोमेंट के के कुरा मा निर्भर हुन चा था नम्मर एक लगाएको बल को परिणाम यो लगाएको बल छो जुन बल को परिमाड हो magnitude of applying force लगाएको बल को परिमाड र और को केमा बर परोता बन्दा गुमने अक्षे देखी बल लागने बिंदु सम्मा को दुरी गुमने अक्षे देखी बल सम्म को लम्म दुरी जुन दुई कुरामा निर्भर रेंओ आमिन यसे बाता दुई योटा कुरामा निर्भर रेंव वर्ना सक्यों नमर एक बल मानेर भरोंच जती नहीं फोर्सले उरी चल छा तेती नहीं यो उतापटी लचकीन छा रतोबे लाब आचीन छा जब धेरेई बल को असर पर छा तेस्ताई रेंज बाट नट खोल्दा केरी पनी लामो रेंज पहयो बने जुन अक्छे देखी बल लागने बिन्दु सम्मको दुरी बढ़ना जान्च बल को असर बढ़च अनी कसीये को नट सजीले साथ खुल्चा यो बल को असर हो अब हमी यो मोमेंट को नियम क्यों होन जाता इसको बारे मां चल पल गर्शों मोमेंट को नियम मोमेंट को नियम लाज मोमेंट बिद्धार्दी भाई बन्यारो मोमेंट टोर्निंग इफेक्ट हामी दोई पटी बढ़ा एसरी पनी बढ़ा उनसक्षों एता पटी कलकवाईज पनी उनसक्षों एंटी कलकवाईज पनी उनसक्षों थे सईले बस्तु संतुलन रहे को अबस्तामा कलकवाईज अर्थात गडी को स्वी घुमने दिशातिर को मोमेंट को योगफल र गडी को स्वी घुमने दिशाबंदा विपरित दिशातिर को मोमेंट को योगफल बराबर हुने अबस्तालाई नई मोमेंट को नियम वनेरा वनिन छा बस्तु संतुलन अबस्थामा बस्तु संतुलित अबस्थामा रहे को बेला गड़ी को स्वी घुमने दिशा तिर को मोमेंट को योगफल रहे को गड़ी को स्वी घुमने दिशा भंदा बिपरित दिशा तिर को मोमेंट बराबर हुन्छा दिशा तिर को मोमेंट को योगफल बराबर योगफल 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 इंत्र स्वी घुन्ट दिशा तिर को मोमेंट को योगफल गड़ी को स्वी घुमने दिशा भंदा बिपरित दिशा तिर को मोमेंट को योगफल बडाबर हुनु लाई नाई मोमेंट को नियम बनेंछा वित्तार्जिबाई बन्यारो एसरी संतुलन हुने गरी कुनाई पने एंतरलाई संतुलन हुने गरी राखियो भने गडिको स्विक हुमने दिसातिरको मोमेंट को यक्फल र बिपरित दिसातिरको मोमेंट को यक्फल बराबर हु नियम, लव मुमेंट बनेंच, अब लोड र लोड डिस्टेंच इक्विल इफोट इन्टू इफोट डिस्टेंच उंच, एंत्र संतुलन भायको अवस्थामा क्योंच? एंत्र संतुलन भायको अवस्थामा लोड इन्टू लोड दूरी बराबर इफोट इन्टू इफोट दूरी अणच, एंत्र संतुलन भायको अवस्थामा लोड इन्टू लोड दूरी बराबर इफोट इन्टू इफोट दूरी अच, बई बायको यों मुमेंट को नियम भायको एसरी आमीले एंत्र भन्ने पाठ को अंतमा पर्ने विश्यवस्तो मोमेंट को बारेमा के जानकारी हरू लियूं। अब तिमें अरुले एसको बारेमा पाठ मा दियेको अब्यासलाई हल गरने प्रयास गरने छव। र थप जानकारी हरू लिने छव।